हम बात कर रहे हैं Patel engineering की। लास्ट ट्रेडिंग डे की बात करें तो इसमें हमको गिरावट के साथ ही क्लोजिंग देखने के लिए मिली है। और इससे पहले वीडियो में जब स्टॉक ने रिजेक्शन लिया था सिक्सटी सेवन के लेवल से, उस वक्त हमने डिस्कस किया था सपोर्ट लेवल को कि कि ये जो लो जहाँ से स्टॉक सपोर्ट ले रहा था बार बार उसी लेवल पर सपोर्ट ले सकता है। और हम देख सकते हैं एग्जैक्ट उसी लेवल से सपोर्ट लेके बाउंस बैक हुआ है। और इस बाउंस बैक के साथ हमने कहा था ये जो हाई है उस हाई तक का हमको जंप देखने के लिए मिल सकता है। और एग्जैक्ट उसी लेवल से हमको 6550 का जो लेवल है उसी लेवल से हमको सेलिंग देखने के लिए मिली है। लेकिन हम देख सकते हैं स्टॉक ने रिकवरी बताई, 68 तक के टारगेट बताए, तो वहाँ से हमको बड़ा सेलिंग देखने के लिए नहीं मिला। स्टॉक एक ही रेंज में हमको काम करते हुए नज़र आ रहा है। हम उस लेवल को चेक कर पा, पा रहे हैं यहाँ पर 6250 से लेकर 67 के बिटवीन हमको काम करता हुआ नज़र आ रहा है। बड़ा सेलिंग देखने के लिए नहीं मिल रहा। और स्टॉक अब 64 का जो इसका रेजिस्टेंस था उसको ब्रेकआउट कर, कर चुका था, 6550 तक का हाई दिखाया था, तो वैसे कंडीशन में 64 का लेवल इमीडिएट सपोर्ट का काम कर रहा है। स्टॉक ने क्लोजिंग भी अपने सपोर्ट लेवल पर दी है। और अब इसमें हमको हायर हाई पैटर्न देखने के लिए मिल रहा है। यहाँ से गिरावट आई है, अगेन बाउंस बैक होकर स्टॉक इस हाई को ब्रेकआउट देता हुआ नजर आ सकता है, क्योंकि बड़ा सेलिंग प्रेशर देखने के लिए नहीं मिल रहा। स्टॉक एक ही रेंज में ऊपर की ओर सस्टेन होता हुआ नजर आ रहा है। बात कर रहे थे सपोर्ट लेवल की, तो 64 का लेवल जो इमीडिएट सपोर्ट का काम करेगा, इसको ब्रेकडाउन कर जाता है तो वैसे कंडीशन में ये जो इसका लो है 62.50 का लेवल नेक्स्ट सपोर्ट का काम करेगा और तगड़े सपोर्ट का काम करने वाला है 60 का लेवल तगड़े सपोर्ट का काम करेगा। और बात करते हैं टारगेट की, तो आने वाले दिन में अगेन हमको यहाँ तक का जंप देखने के लिए मिलता है, 6550 तक का जंप देखने के लिए मिल सकता है। लेकिन इसको अगर ब्रेकआउट कर जाता है तो वैसे कंडीशन में अगेन हमको 67 तक के भी टारगेट Patel engineering में देखने के लिए मिल सकते हैं। और स्टॉक इस बाउंस बैक के साथ अपने इस हाई को भी ब्रेकआउट करता हुआ नज़र आ सकता है। अगर इस हाई को ब्रेकआउट कर गया तो वैसे कंडीशन में हमको 70 तक के टारगेट Patel engineering में शॉर्ट टर्म में ही देखने के लिए मिल सकते हैं।
अगर आप DEMAT ACCOUNT ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।
वीडियो जो एजुकेशन पर्पज़ के लिए कोई बाय और सेल की सलाह नहीं है।